डियर स्टूडेंट्स, इस मॉड्यूल में हम बिग डेटा ओवर क्लाउड के सिलसिले में कुछ केस स्टडीज़ डिस्कस करेंगे। ये कुछ एग्जांपल्स हैं दुनिया की मारूफ कंपनियों की कि जो बिग डेटा प्रोसेसिंग और होस्टिंग के लिए क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर पर रिलाई कर रहे हैं। इससे हमें अंदाज़ा होगा कि बिग डेटा और क्लाउड के दरमियान कितना कम फासला है और कितनी तेज़ी से कंपनीज इसमें और कितनी आसानी से Cloud Computing बिग डेटा को सपोर्ट कर सकती हैं। सबसे पहली कंपनी का नाम है स्विफ्ट की। ये एक ऐसी कंपनी है कि जो टच फोन और टच टच एनेबल्ड डिवाइसेस के कीबोर्ड के प्रेडिक्शन, टेक्स्ट प्रेडिक्शन जो है उसके ऊपर सॉफ्टवेयर इनका जो है वो काम करता है। It is a smart prediction technology for mobile device virtual keyboard, यानी मोबाइल डिवाइसेस के जो वर्चुअल कीबोर्ड्स हैं जो आपको ऑन स्क्रीन नज़र आते हैं उन पे टेक्स्ट प्रेडिक्शन के लिए इसको यूज़ किया जाता है। आप देखिए दुनिया में करोड़ों सार्फिन हैं मोबाइल फ़ोन के, ख़ासतौर से जो कि टच फ़ोन यूज़ कर रहे हैं और इसके ऊपर ऑन स्क्रीन कीबोर्ड यानी वर्चुअल कीबोर्ड जो है इसका यूज़ कर रहे हैं, टच कीबोर्ड जो है। और उसी हिसाब से करोड़ों कीज़ जो हैं वो एक टाइम पे प्रेस की जा रही हैं, करोड़ों वर्ड्स अभी भी टाइप किए जा रहे हैं जब आप ये लेक्चर सुन रहे हैं या ये लेक्चर इस वक्त रिकॉर्ड हो रहा है। तो टेराबाइट्स ऑफ डेटा जो है इससे कुछ ही अरसे में जनरेट हो सकता है। Terabytes of data is collected and analyzed for active users around the globe for prediction and correction of text through an artificial intelligence engine. So artificial intelligence से प्रेडिक्ट किया जाता है कि जो टाइप करने वाला है वो अगला वर्ड क्या टाइप करेगा या क्या टाइप करना चाह रहा है, उसको सजेशंस फॉर एग्जांपल वर्ड के क्लोजेस्ट सजेशन जो हैं वो दिखाए जा सकते हैं ताकि वो जल्द से जल्द और बगैर मिस्टेक किए हुए टाइपिंग कर ले। इसको जो है होस्ट करने के लिए स्विफ्ट की को अमेजॉन सिंपल स्टोरेज सर्विस और अमेजॉन इलास्टिक क्लाउड जो है उसके ऊपर हडूप डिप्लॉय किया जाता है, जो कि एक बिग डेटा की प्रोसेसिंग के लिए एक बहुत मारूफ टूल है। सो, ये कंपनी जो है स्विफ्ट की, ये भी क्लाउड के ऊपर ही रिलाई कर रही है for big data processing and storage. उसके बाद एक मारूफ गेम है हालो गेम। इसकी तकरीबन पाँच करोड़ फिफ्टी मिलियन कॉपीज़ जो हैं वो अब तक सेल हो चुकी हुई हैं दुनिया भर में। और ये कंपनी ऑनलाइन जो प्लेयर्स हैं उनका डेटा इकट्ठा करती है, for example for tournament ranking या कोई भी मुकाबला हो रहा है या किस प्लेयर रैंकिंग के हवाले से। सो, अगर पाँच करोड़ प्लेयर्स इसके जो हैं दुनिया में मौजूद हैं, सो, उसमें से अगर सपोज करें एक करोड़ प्लेयर भी डेली इसको प्ले कर रहा है तो उनके स्टेटिस्टिक्स जो हैं वो करोड़ों के हिसाब से, करोड़ों बाइट्स के हिसाब से डेली या जो भी इससे कम टाइम है जो है वो इकट्ठे होते रहते होंगे। So it will become a big data और it has become a big data. और इसमें से प्लेयर रैंकिंग और प्लेयर के स्टेटिस्टिक्स निकालना बिग डेटा प्रोसेसिंग है। सो, जो विंडो एजर है उसकी एच डी इनसाइट सर्विस।
जो कि सेल्फ हडूप पे बेस करती है, इस काम के लिए यूज़ की जा रही है। यानी जो हालो गेम है ये भी जो इसके स्टेटिस्टिक्स हैं ये in fact big data over cloud से ही हासिल हो रहे हैं। इसके बाद नोकिया की नाम लेते हैं हम। नोकिया का नाम कौन नहीं जानता, बहुत कम ऐसे लोग होंगे कि जिन्होंने आज तक नोकिया का मोबाइल देखा ना हो। The well known mobile manufacturer collects terabytes of data for analysis. ये अपने यूजर्स के लिए टेराबाइट्स के हिसाब से डेटा जो है इकट्ठा करता है, और जितना मारूफ नोकिया है तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वाकई टेराबाइट्स से भी ज़्यादा डेटा इसका इकट्ठा होता होगा। इसको जो है होस्ट करने के लिए डेटा को और प्रोसेस करने के लिए Teradata enterprise data warehouse, Oracle और माई एसक्यूएल डेटा मार्ट्स और विजुअलाइजेशन टेक्नोलॉजीज के अलावा हडूप भी यूज़ किया जाता है। सो, ये हमने तीन इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स देखी हैं कि जिससे हमें अंदाज़ा होता है कि कंपनीज बिग डेटा जो है उसको ना सिर्फ कलेक्ट करती हैं बल्कि अपने फ़ायदे के लिए, स्टेटिस्टिक्स निकालने के लिए, वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करने के लिए यूज़ करती हैं, और इस काम के लिए अब ज़्यादातर क्लाउड यूज़ हो रहा है।